हलो फ्रेंज उमीद करता हूँ सब बढ़े होंगे आज के इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ कोलकता के सबी टूरीजम प्लेस को और साथ ही मैं कुछ हिदेन प्लेस के बारे में बताने वाला हूँ तोपिक है कि आपको कुलकाता के रुकनक आ है ताकि आप सभी जगों पे आसानी से जाके घूम सके तो फ्रेंस इस्टे होने के लिए सबसे बेश्ट है आपको या तो सियल्दा रेलवे स्टेशन के आसपास में होटेल या रूम लेना होगा या फिर आप धरमतल्ला के आसपा टूर प्लान बनाना है तो मेरे हिसाब से सबसे पहला दिन आपको निकलना चाहिए निको पार्क के लिए निको पार्क जाने के लिए या तो आप बंस का ट्रेवल कर सकते हो या फिर आप मेट्रो से जा सकते हो या फिर अगर आपका बज़र अच्छा है तो आप टेक्सी ओ फ्याद लगेगा और अगर आप Metro से जाते हो तो वहाँ पे एक Metro एस्टेशन है और वहाँ Metro एस्टेशन पर उतरने के बाद आपको टेक्सी या फिर अगर आपको टैम्पू मिलता है तो उससे आप निको पार्ण जा सकते हो, तो बेस्ट रूट का आ जाए तो अगर आपका ब निको पार्क का टिकेट है पर परसन 500 के कुछ आसपास है मैं भूल रहा हूं मैं गया था तो और अगर आप उसका पूरा पैकेज लेना चाहते हो तो 800 या फिर 1000 के आसपास कुछ है इससे क्या होगा कि जब आप पूरा पैकेज लोगे तो वहाँ पे आपको वाटर पार्क और सबी एडवेंचर आपको फ्री मिलेंगे लेकिन अगर आप सिर्फ पार्क इंटरी का टिकेट लेते हो जो 500 के आसपास कुछ लगाता पर पर परसन तो वहाँ पे सिर्फ कुछ एडवेंचर जो है वो फ्री है बाकी आप वाटर पार्क नहीं जा सकते हो वहाँ पे खाना आप छाओ तो इको पार्क जा सकते हो इको पार्क अफी बड़ा है नेकिन वहाँ कुछ uh और टाज महल और पैटिस का अफ़ी टावर यह सब कुले बनाए हुआ हुआ तो वह सब आप देख सकते हो और फोटो बीडियो बना सकते हो और साथ ही वहाँ पे इन तीन जगहु को कबर कर सकते हो और आसानी से आप इन तीन जगह आपको चले जाना है एकसी स्मॉल एकसी स्मॉल जाने के लिए अगर आप मेट्रों से जाते हैं तो सेक्टर फाइब जाके वहां से आप बस से नही beds भेज़ कर सकते हैं आप अगर बच्चे के सार जारे तो काफी सारे एडवेंचर भी है अंदर और आप उन चीज का मज़ा ले सकते हैं लेकिन उसका खुछ सर्थ है जो नियम में आपको बताने वाला हूँ आपको एक्सी स्मॉल में लेवेल 6, 6 प्लोर पे जाना है वहाँ पे उनका टिकेट है पर परसंट 500 रुपे अगर बच्चा है कोई भी बच्चा हो फिर भी उसका टिकेट फूल ही लगता है तो 500 पर परसंट का टिकेट है एक्सी स्मॉल के स्नोफॉल में जाने के लिए जो की 500 टिकेट का लगता है वो जैकेट हैंड गलाप्स जूता यह सभी उनके तरफ से फिरी है एक घंटे का सो है आप इंट्री करोगे एक घंटे वहाँ पे स्नोफॉल यानि बरफ में आप घूमों मस्ती करो बच्चों के साथ उसके बाद साथ ही आप एकसी स्मॉल में सौपिंग कर सकते हैं सभी चीज वहाँ पे अबलेबल है तो आप आधा डे अपना वहाँ पे दे सकते हैं स्नोफॉल और एकसी स्मॉल का शौपिंग में के बाद आधा दिन बिताने के बाद आप वहाँ पे चले हैं पास में ही है विसू बंगला गेट जो की वीडियो में आपको मैं दिखा रहा हूं, यहाँ पर कोई भी इंट्री फी या फिर इंट्री टिकट नहीं लगता है, इसमें सिर्फ सर्त यह है कि आपको यहाँ पर कम से कम 500 रुपे का खाना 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 पर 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 संद, तो अगर आप एक आदमी है तो आप आसानी से इंट्री कर सकते हैं, लेकिन आपको वहाँ जाके खाना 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 परता है कम से कम 500 रुपे का, लेकिन वहाँ का खाना बहुत ही टेस्टी होता है, मैं खुद गया था, तो हम दो लोग थे, और साथ ही मैं बता देना चाहता हूँ, अगर आपके साथ को पच्चा, वच्चे कोई भी टिकेट आफी, ख ऐसा वसूल खाना है उसमें, और उसमें आप चाहो तो वीडियो बना सकते हो, आप चाहो तो फोटो, सेल्पी ये सब ले सकते हो, तो बहुत ही बहतरीन लगा वहाँ पे भी घुमने में, तो आप चाहो तो एक दिन में इन दो जगों को भी कवर कर सकते हो, उसके बाद तीस पेकेज है, और वहाँ भी पेकेज है, अगर आप सभी सो का पेकेज लेते हैं, तो उनका कुछ, 800,000 के आसपास उनका टिकेट है, जिसमें सभी कुछ included है, लेकिन अगर आप सिर्फ इंटरी टिकेट लेते हैं, तो साथ रूपे पर पर सन है, और उसके बाद अंदर जाके अ बहुत सारी बाते बताई गए जो कि हमें बहुत ही अच्छा लगा और भी काफी सारे सोज है जो कि हमने नहीं किया लेकिन अगर आप साइंस सीटी में घूमना चाहते हैं तो कम से कम आपको आधा दिन से जादा चाहिए साइंस सीटी घूमने के लिए क्योंकि उसमें बहुत स लेकिन यहाँ पे आप अपना टाइम इन्वेस्ट कर सकते हैं और विक्टोरिया मेमोरियल के अंदर आप जाओगे तो यहाँ पे बहुत सारे तिहासिक चीज आपको देखने को मिलेगा जैसे अंग्रेजों के जमाने के फोटोज वगेरा हैं बंदू कुछ मेरे पास कुछ व जाओ तो यहाँ पे भी आके घूम सकते हो या फिर इसी दिन दे ठीरी में ही आप चाहो तो इंडियन म्यूजियम भी यह राश्ते में तो यह आपके उपर डिपेंड करता है उसके बाद डे फोर में आप आ सकते हो कुलकत्ता के जू में हलाकि जू बहुत ही बड़ा नहीं है आधा दिन काफी है गुमने के लिए और एक नॉर्मल सा जू है यहाँ पे कुछ खास देखने को नहीं मिलेगा आपको एक सेड मिलेगा एक चीता मिलेगा एक बाग मिलेगा और कुछ जाफ हैं और बाकी सारे छोटे मोटे जानवर वो सभी है यहाँ पे लेकिन आधा दि गुमने के बाद आप चाहो तो सीप का मज़ा ले सकते हो जो कि मिलेनियम पार्क पास में ही है तो आप मिलेनियम पार्क जाके वहाँ पे साम का व्यू लेके हावरा ब्रीज को देख सकते हो So friend day 4 में भी आप काफी अच्छा enjoy कर सकते हो बाद day 5 में आपको निकलना है धरम तल्ला मार्केट में जो कि साम के टाइम अगर आप जाओगे तो बेस रहेगा साम के टाइम बहुत ही बड़ा मार्केट लगता है तो day 5 में आप तीन जगह को विजिट कर जखते हैं हाला कि सबसे पहले आप चले जाओ पोदम पाकोर सूज मार्केट वहाँ पे आपको एक से एक तरह के सूज, चपल, बच्चे, बड़ोके और लेधर बैग, लेधर बेल्ट ये सभी एक चीप एन बेस्ट प्राइज में मिलता है तो आप पोदम पाकोर सबसे पहले चले जाओ वहाँ घूम लो, उसके बाद सेकेंड आप धरमतला मार्केट घूम लो धरमतला मार्केट में एक से एक चीज मिलता है उसके बाद थर्ड जब थोड़ा इबनिंग टाइम होता है तो आप चांदनी चौक मार्केट यानि वहाँ पे लाइटिंग का एक से एक तरह का मार्केट लगता है बहुत ही बड़ा मार्केट है तो लाइटिंग ये सब आप खरीच सकते हो और मोबाइल के कबर मोबाइल बहुत तरह के इलेक्ट्रोनिक सामान चांदनी चौक में मिलता है तो डे 5 में आप इन जगों को कबर कर सकते हो उसके बाद आप चाहो तो डे 6 में सीटी सेंटर 2 मॉल का आनन ले सकते हो बहुत ही बड़ा मॉल यानि शौपिंग मार्केट है कुलकातागा तो वहाँ पे जाके आप घूम सकते हो सौपिंग कर सकते हो और साथ ही आप वापस आते टाइम इंडियन म्यूजियम में जाके घूम सकते हो तो डे 6 में ये सब आप कबर कर सकते हो और डे 7 में वापस आप घर चले जाओ क्यूंकि साथ दिन खाफी है कुलकाता के लिए और अब मैं आपको बता देता हूँ कि जो में में जगह है घूमने के लिए तो सबसे पहले सबसे बेस्ट जगह जो है कुलकाता का साइन्स सीटी जो की सबसे बेस्ट जगह है कुलकाता का साइन्स सीटी आप घूमो निको पार घूमो विक्टोरिया मेमोरियल घूमो उसके बाद आप मिलेनियन पार्ग जाके आप वोट का सीख का मज़ा लो तो ये सब बेस्ट जगा है बाकी आप जू और तारा मंडलीन सभी जगों पे घूम सकते हैं वैसे अगर आप देखोगे तो काफी सारे और भी जगा है घूमने के लिए लेकिन ये डीपेंड करता है अगर आपके पास ज्यादा टाइम है तो आप डे बाई डे सब जगा घूम सकते हैं लेकिन आप कम टाइम में घूमना चाहते हैं तो एक दिन में दो तीन जगा को कवर कर सकते हैं सो फ्रेंज उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगो पसंद आया होगा मिलते हैं फ्री नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए देख